हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। लास्ट वीडियो में हमने उच्च न्यायालय से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद थे उसके बारे में बात की थी। इस वीडियो में हम उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार और उसकी शक्तियों के बारे में बात करेंगे। यह भी बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, प्री एग्जाम के हिसाब से भी और मेंस एग्जाम में भी इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। और इनके बाद बात करने के बाद हम उच्च न्यायालय की स्वतंत्रता, किस किस मामलों में उच्च न्यायालय को स्वतंत्रता दे रखी है उसके बारे में भी बात कर, करेंगे। मेंस एग्जाम में पाँच नंबर का सवाल यहाँ से पूछा जा सकता है कि किस तरह से उच्च न्यायालय को और उच्चतम न्यायालय में भी सेम इसी तरह से उनको कुछ स्वतंत्रता यहाँ पर दे रखी है, वो हम बात करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं। सबसे पहले देखो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार पहले तो जानते हैं इसका मतलब क्या होता है। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब क्या होता है? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब, जिसको हम ओरिजिनल Jurisdiction कह सकते हैं, ऐसा क्षेत्राधिकार, ऐसे केस जो सीधे हम High Court में ले जा सकते हैं, ऐसे केस जिनकी सुनवाई सीधे High Court में होती है। ठीक है, तो ऐसे कोई भी केस जो सीधे हम High Court में ले जा सकते हैं वो कहलाएंगे प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। अपीलीय क्षेत्राधिकार का मतलब ये ऐसे केस है जो सीधे High Court में नहीं जा सकते हैं, पहले अधीनस्थ न्यायालयों में या किसी राजस्व न्यायालय में अधिकरण के मुद्दे होते हैं, केस होते हैं, यहाँ इसके बाद इस केस के विरुद्ध अपील कर सकते हैं High Court में, तो ऐसे केस कहलाते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको दोनों में अंतर समझ में आ गया होगा कि प्रारंभिक क्षेत्राधिकार क्या होता है और अपीलीय क्षेत्राधिकार क्या होता है। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में क्या आते हैं उसके बारे में बात करते हैं कि ऐसा कोई केस जिसके विरुद्ध हम सीधे High Court में जा सकते हैं, तो सबसे पहले आपको पता होगा अनुच्छेद 226 के तहत, अनुच्छेद 226 के तहत मूल अधिकार और अन्य अधिकारों के उल्लंघन पर High Court रिट जारी कर सकता है। पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि उच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है, मूल अधिकार के उल्लंघन पर भी और अन्य अधिकारों के उल्लंघन पर भी वो रिट जारी कर सकता है। देखो रिट वही होती है, लेकिन अंतर क्या होता है। अब यहां से सवाल पूछा जाता है कि उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के रिट जारी करने की शक्ति में अंतर। तो देखो अंतर क्या होता है वो बात करते हैं। एक तो अगर किसी के भी मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है या किसी भी अन्य अधिकार है, भले ही वो मूल अधिकार नहीं कोई संवैधानिक अधिकार है, उसका भी उल्लंघन हो रहा है, तो भी कोई भी व्यक्ति सीधे High Court में जा सकता है, वो उसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार हो गया। अब देखो यहाँ पर इन दोनों में अंतर क्या है, सुप्रीम कोर्ट और High Court के रिट जारी करने की शक्ति में अंतर, अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद 226 में यहाँ पर अंतर पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ पर हमें पहले तो ये क्लियर होना चाहिए कि उच्चतम न्यायालय, क्योंकि भारत का न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय है तो उसके जो क्षेत्राधिकार है, भौगोलिक जो क्षेत्राधिकार है वो पूरे देश पर है, जबकि High Court का जो क्षेत्राधिकार है जिस राज्य का और जहां तक उसका क्षेत्राधिकार है, जिस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में उसका Jurisdiction आता है वहीं पर उसकी रिट जारी करने की शक्ति होगी। तो अगर भौगोलिक क्षेत्र देखें तो उच्चतम न्यायालय का क्षेत्र ज़्यादा व्यापक है, लेकिन आपको कई बार ऐसा मिलेगा कि उच्च न्यायालय की जो कई बार एग्जाम में सवाल ही ऑप्शन में इस तरह से आ सकता है कि रिट जारी करने की शक्ति किसकी व्यापक है, तो व्यापकता ज़्यादा High Court की है। हमें लगता है कि उच्चतम न्यायालय की व्यापकता ज़्यादा हो सकती है, होनी चाहिए, लेकिन उच्च न्यायालय की जो क्षेत्र रिट जारी करने की जो अधिकार है उसकी व्यापकता ज़्यादा। कैसे? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट केवल मूल अधिकारों से संबंधित रिट ही जारी कर सकता है, जबकि High Court मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकारों के उल्लंघन पर भी रिट जारी कर सकता है, यानी रिट जारी करने की जो शक्ति है उसकी व्यापकता High Court की ज़्यादा है। अब बात करते हैं दूसरे लोकसभा और विधानसभा चुनाव। यहाँ पर वी एस विधानसभा देखना है तो लोकसभा और विधानसभा चुनाव से संबंधित कुछ भी विवाद होता है उसकी प्रारंभिक सुनवाई भी High Court में होगी। उसका कोई भी अधीनस्थ न्यायालय उसको नहीं सुन सकता है, उसका केस सीधा High Court में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं जाएगा। ध्यान रखना, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई भी विवाद होता है वो सीधा सुप्रीम कोर्ट ही सुनवाई कर सकता है, High Court उसकी सुनवाई नहीं कर सकता। लेकिन लोकसभा और विधानसभा चुनाव से संबंधित कोई भी विवाद उसकी सुनवाई High Court करेंगे। तो ये हो गया इसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। अब बात करते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार। अपीलीय क्षेत्राधिकार का मतलब जो भी अधीनस्थ न्यायालय निचले कोर्ट है उनके खिलाफ अपील कर सकते हैं। कहां पर? High Court में। तो अधीनस्थ न्यायालय हो, चाहे राजस्व न्यायालय हो, चाहे भी कोई प्राधिकरण अधिकरण हो, कोई भी ट्रिब्यूनल हो, उसके खिलाफ भी हम अपील कर सकते हैं। किस तरह के मामलों की, कोई भी दीवानी मामला हो, फौजदारी मामला हो या राजस्व। दीवानी, फौजदारी, राजस्व, ये क्या है? देखो दीवानी शायद हिंदी में हमें समझ में नहीं आया, ये मुगल काल के शब्द हैं। दीवानी का मतलब कोई भी सिविल केस, इंग्लिश में इसको कहेंगे सिविल केस, इसको हिंदी में लिखते हैं दीवानी। सिविल केस का मतलब कोई भी सामान्य संपत्ति का है, घर परिवार के लड़ाई झगड़े हैं, वो दीवानी केस में आता है। फौजदारी का मतलब होता है क्रिमिनल केस, ठीक है, कोई भी हत्या, डकैती, लूट, अपहरण, रेप, इस तरह के जो भी सारे अप, वो आपराधिक में आते हैं फौजदारी। जैसे किसी का संपत्ति का झगड़ा हो गया, कोई व्यक्ति दो संपत्ति का कि ये मेरी संपत्ति है, किसी ने कोई अपराध नहीं किया, बस संपत्ति के संबंधित विवाद है, तो वो तो कहलाएगा दीवानी केस, सिविल केस। फौजदारी जिसमें कोई अपराध किया गया हो तो वो फौजदारी केस, और कोई भूमि राजस्व से संबंधित है तो वो राजस्व केस कहलाता है। इनके खिलाफ अपील कर सकते हैं। इन न्यायालयों में अगर ये बात सुने जा रहे हैं तो इनके खिलाफ उस उच्च न्यायालय में यहाँ पर अपील की जा सकती है, तो ये कहलाती है उसकी अपीलीय क्षेत्राधिकारिता। इसके बाद बात करते हैं उसकी कुछ प्रशासनिक शक्तियाँ या प्रशासनिक क्षेत्राधिकार। तो High Court से नीचे जो भी न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय है, या यहाँ पर अधिकरण की बात कर सकते हैं, राजस्व न्यायालय का अलग यहाँ पर उनका हालांकि राजस्व न्यायालय का भी अधीक्षण करना हो, नियंत्रण करना हो, निर्देशन करना हो, ये सारा High Court करता है। हालांकि राजस्व न्यायालय राजस्व मंडल के अधीन भी आता है, वहाँ पर भी उसकी सुनवाई होती है, वही उसके जो कर्मचारी है उनके चयन और उनके बारे में देखता है। ठीक है, तो यहाँ पर मेनली अधीनस्थ न्यायालय का जो अधीक्षण करना, उसको सुपरविजन करना, उसको कंट्रोल करना, उसके लिए नियम बनाना, उसको निर्देशन देना, ये सारे प्रशासनिक क्षेत्राधिकार में आते हैं High Court के। कोई भी वाद अंतरण, वाद अंतरण का मतलब है कोई भी केस अधीनस्थ न्यायालय में चल रहा है तो सुप्रीम High Court के पास ये पावर है कि वो केस वो अपने यहाँ पर मंगा सकता है, तो उसको कहते हैं वाद अंतरण। वो नियम बना सकता है। किस प्रकार के नियम? जैसा आपको पता होगा High Court में जो कर्मचारी है, एलडीसी है, तो High Court ही वैकेंसी निकालता है, सरकार नहीं निकालती। तो वो किसी भी कर्मचारी की नियुक्ति करना, उसकी सेवा शर्तें तय करना, उसके वेतन भत्ते पेंशन ये तय करना, उसके लिए नियम भी बना सकता है। हालांकि इसके लिए वो राज्यपाल की पूर्व अनुमति जरूरी होती है, लेकिन वो नियंत्रण में High Court के ही रहता है। High Court ही उसके नियम तय करेगा, राज्य की सरकार विधानसभा में कानून बनाकर तय नहीं करती है। अब देखते हैं एक और शक्ति, अभिलेख न्यायालय। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था अनुच्छेद 215। High Court और सुप्रीम कोर्ट दो ऐसे न्यायालय हैं जिनके पास अभिलेख न्यायालय की शक्ति होती है। तो ये शक्ति High Court के पास भी है। अनुच्छेद 215 बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है। अनुच्छेद 129 के तहत सुप्रीम कोर्ट अभिलेख न्यायालय होता है, अनुच्छेद 215 के तहत High Court अभिलेख न्यायालय होता है। क्लियर? ये दो आर्टिकल आपको ध्यान में रखने हैं। अभिलेख न्यायालय क्या होता है, पिछली बार पिछले लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था। अभिलेख न्यायालय का मतलब है, अभिलेख कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड इसको कहा जाता है, यानी कि जो भी उच्च न्यायालय के फैसले हैं वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स के रूप में सुरक्षित रहते हैं और आगे आने वाले सभी फैसलों पर भी वो लागू होते हैं। अधीनस्थ न्यायालय में भी कोई वाद चल रहा है तो वो फैसले जो साक्ष्य के रूप में वहाँ पर उपस्थित किया जा सकता है। तो पहला तो है साक्ष्य के रूप में प्रयोग में लिए जा सकते हैं High Court के जो भी फैसले हैं साक्ष्य के रूप में सुरक्षित भी रखे जाते हैं। और दूसरी इसमें एक बात और शामिल है, अभिलेख न्यायालय के अधीन ही वो बात आती है कि कोई भी व्यक्ति या संस्था उच्च न्यायालय के अवमानना करता है, उनके फैसलों की अवमानना करता है, उसको मानने से मना करता है, इनकार करता है, तो उसे दंड दिया जा सकता है उच्च न्यायालय। इसलिए इसलिए आपने देखा होगा मीडिया में भी सरकार के फैसलों की तो आलोचना बहुत जोर शोर से होती है, लेकिन कभी भी आप ये नहीं देखेंगे कि उच्चतम न्यायालय या High Court उनके फैसलों की आलोचना खुलेआम हो रही है, उनके फैसलों की आलोचना नहीं कर सकते, ये कोर्ट की अवमानना के तहत आता है। देखो ऐसा क्यों बनाया गया? अगर इस तरह से होने लग जाए कि कोर्ट के फैसलों को भी आलोचना अगर करने का अधिकार मिल जाए तो फिर ऐसा होगा कि मीडिया उनकी आलोचना करेगा। इसलिए इसमें यह व्यवस्था की गई है कि कोई भी मीडिया, कोई भी व्यक्ति न्यायालय की अवमानना नहीं कर पाए। अगर न्यायालय की अवमानना शुरू हो जाएगी तो कानून का शासन ही समाप्त हो जाएगा। इसलिए कोई भी न्यायालय की अवमानना नहीं कर सकता है, ऐसी शक्ति High Court और सुप्रीम कोर्ट को दी गई है। High Court ऐसा नियम भी बना सकता है कि कोई भी अधीनस्थ न्यायालय को भी अवमानना नहीं करेगा। अधीनस्थ न्यायालय की भी अवमानना करता है तो भी वो High Court की अवमानना हो सकती है। इसके अलावा न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति भी अभी हमने बात की थी पिछले वीडियो में, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति भी इनके पास होती है। न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब क्या होता है? जुडिशियल रिव्यू। संसद, देखो मैं यहाँ पर संसद की भी बात कर रहा हूँ, संसद या राज्य की विधानमंडल, सिर्फ राज्य की विधानमंडल के लिए नहीं, ये High Court को भी ये पावर है कि संसद भी अगर कोई कानून बनाती है, राज्य के विधानमंडल भी कोई, कोई कानून बनाता है और वो कानून संविधान के अनुसार सही नहीं है तो High Court के पास भी ये अधिकार है कि वो उस कानून को शून्य घोषित कर सकता है, उसको रद्द कर सकता है, भले वो कानून संसद के द्वारा ही बनाया क्यों नहीं हो। इसको कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति। ये High Court के पास भी है और सुप्रीम कोर्ट के पास भी है। पूरे देश का कोई भी High Court, संसद का कानून भी अगर उसके खिलाफ अपील होती है तो अगर वो संविधान के अनुकूल नहीं है तो उसे रद्द कर सकती है। और कई बार High Court अपने ही फैसले को वापस बदल सकती है, यह भी न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति में आता है। तो ये हो गए उसके क्षेत्राधिकार और शक्तियाँ। अब लास्ट में बात कर लेते हैं उच्च न्यायालय की स्वतंत्रता के बारे में। उच्च न्यायालय को कुछ स्वतंत्रता भी दे रखी है ताकि वो फ्रीली अपना काम कर सके। वो क्या क्या है इसके बारे में मेंस एग्जाम में भी इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं कि किन किन आधारों पर यहाँ पर उच्च न्यायालय को स्वतंत्रता प्राप्त है। ठीक है, तो उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो हमें पता है, देखो इसका उच्च न्यायालय पर राज्य विधानमंडल का कोई कंट्रोल नहीं होता, वो उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, न तो किसी न्यायाधीश को न ही High Court को, वो फ्रीली अपने डिसीजन दे सके, इसलिए ये सारी स्वतंत्रता इनको दी गई। इनकी नियुक्ति कोई राज्य का राज्यपाल या मुख्यमंत्री के द्वारा नहीं होती है, राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति कर सकता है और उस राष्ट्रपति की नियुक्ति में भी केंद्रीय मंत्रिमंडल का हस्तक्षेप नहीं होता है। सुप्रीम कोर्ट के न्यायालयों की परामर्श, न्यायाधीश के जो परामर्श है उनके बाद ही ये मेनली होता है। वो राज्य के राज्यपाल से भी परामर्श करता है, लेकिन जो मेनली होता है वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के परामर्श आवश्यक है। सेवा काल इनका नियत रहता है, बासठ वर्ष की उम्र तक इनका सेवा काल होता है। जैसे ऐसा फिक्स नहीं है कि तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, छः साल के लिए, ऐसा फिक्स नहीं है। बासठ वर्ष की आयु तक ये अपने पद पर बने रह सकते हैं, इसके पहले इनको नहीं हटा सकते हैं। अब हटाया, अगर हटाना है तो कौन हटा सकता है? राज्य का विधानमंडल को इनको हटाने की पावर नहीं है। अगर किसी न्यायाधीश को हटाना है तो बहुत ही कठिन प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, और वही कठिन प्रक्रिया महाभियोग जैसी प्रक्रिया। तो महाभियोग जैसी प्रक्रिया के द्वारा ही केवल संसद इनको हटा सकती है, राज्य विधानमंडल के पास ये पावर नहीं है। ठीक है, High Court के चीफ जस्टिस के पास पावर नहीं है कि वो अन्य न्यायाधीश को हटा सके। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के पास या, या चीफ जस्टिस के पास ये पावर नहीं है कि वो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटा सकता है। केवल संसद ही महाभियोग जैसी प्रक्रिया के द्वारा हटा सकते हैं। तो इस प्रकार से इनको स्वतंत्रता मिलती है कि वो अपने डिसीजन फ्रीली ले सके, वो किसी के दबाव में काम नहीं करें। इसी तरह से उनके वेतन भत्ते कम नहीं कर सकते। सेवा काल के दौरान उनके वेतन भत्ते न तो राज्य का विधानमंडल कम कर सकता है, ना ही संसद कम ऐसा कर सकती है। ठीक है, हालांकि जब वित्तीय आपातकाल लगता है तब इनके वेतन भत्ते वो सभी के कम किए जा सकते हैं, तो इनके भी किए जा सकते हैं। ऐसे ही संसद या विधानसभा में न्यायाधीशों की जो भी कार्यवाही है, जो भी उनको उन्होंने फैसले दिए, ना तो संसद में ना ही विधानसभा में किसी भी न्यायाधीश पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता है। अनुच्छेद 211 में लिखा हुआ है। अगर मैं हाई सुप्रीम कोर्ट की बात करूँ तो 121 वहाँ पर आर्टिकल आएगा 121, तो यहाँ पर आ रहा है 211, यहाँ वहाँ पर आएगा 121, ये ध्यान रखना जरूरी है। अनुच्छेद 121 में लिखा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के किसी भी न्यायाधीशों पर संसद या विधानसभा में टिप्पणी नहीं हो सकती है। ऐसे ही अनुच्छेद 211 में लिखा है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर ना तो संसद में और ना ही विधानसभा में उन पर टिप्पणी हो सकती है। संसद में महाभियोग जब चल रहा हो तब वो ऐसी बात कह सकते हैं, इसके अलावा कभी भी नहीं कह सकते हैं। इसके अलावा भी हमने पढ़ा न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति होती है, वो राज्य विधानमंडल के कानूनों को चेंज कर सकता है, संसद के कानून को भी चेंज कर सकता है अगर संविधान के अनुकूल नहीं है तो, और उनको अवमानना पर दंड दिया जा सकता है। अगर कोई भी High Court के फैसले को मानने से इनकार करता है तो उसको दंड भी दिया जा सकता है। ऐसी पावर इनको स्वतंत्रता यहाँ पर दे रखी है। तो ये High Court के बारे में था। High Court का टॉपिक लगभग यहाँ से अब खत्म हो चुका है। सारा जो भी इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट वीडियो में हम अधीनस्थ न्यायालयों के बारे में पढ़ेंगे। थोड़ा सा जब सबऑर्डिनेट जो कोर्ट्स हैं उनके बारे में होने के बाद ये न्यायालय का टॉपिक भी यहाँ पर खत्म हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.